मुझे लगता है कि आप रैखिक स्केल मतलब लीनियर स्केल से परिचित होंगे और इस तरह के स्केल को आपने हमेशा गणित की कक्षा में देखा होगा। तो हमें यह सुनिश्चित कर लेना है कि हम इसके बारे में क्या जानते हैं और इसके थोड़े अलग तरीके के बारे में सोच सकते हैं। चलिए यहाँ एक रैखिक संख्या रेखा खींचते हैं। मान लेते हैं कि हम शून्य से शुरू करते हैं और अगर हम दाएँ तरफ़ ठीक यहाँ ये दूरी चलते हैं तो ये 10 जोड़ने के समतुल्य है, या यूँ कहें कि अगर हम शून्य से शुरू करते हैं और इसमें 10 जोड़ते हैं तो हमें 10 मिलता है। और अगर हम दाएँ तरफ़ इतनी दूरी और चलते हैं तो इसका मतलब है कि हम इसमें 10 और जोड़ रहे हैं, इसलिए हमें 20 मिलेगा। और इसी तरह आगे बढ़ने पर हम 30, 40, 50 इत्यादि तक जा सकते हैं। चलिए देखते हैं कि हमने यहाँ क्या किया है। अगर हम यहाँ से शुरू करते हैं और बाएँ दिशा में समान दूरी जाते हैं तो इसे देखकर कह सकते हैं कि हम 10 घटा रहे हैं, इसलिए 10 घटा 10 बराबर शून्य है। इसी प्रकार अगर हम एक बार फिर यही दूरी बाएँ तरफ़ जाते हैं तो हमें ऋणात्मक 10 मिलेगा और यही दूरी एक बार फिर चलने पर हमें ऋणात्मक 20 मिलेगा। इससे हमें पता चलता है कि जब हम ये दूरी अनेक बार चलते हैं तो वास्तव में हम इस दूरी को 10 के गुणज में जोड़ते हैं। जब हम यहाँ इसका दो गुना चलते हैं तो यहाँ दो गुणा दस जोड़ते हैं। ये केवल इन पूर्ण संख्याओं के लिए ही सही नहीं है, बल्कि ये भिन्नों मतलब फ्रैक्शन के लिए भी सही है। चलिए देखते हैं कि पाँच कहाँ होगा। अच्छा, यहाँ हमें पाँच प्राप्त करना है, जबकि हमारे पास केवल दस के गुणज हैं। तो हम इसके बारे में एक अलग तरीके से सोच सकते हैं कि यहाँ पाँच दस का आधा है, इसलिए अगर हम दस का आधा चलते हैं तो हमें इस दूरी का आधा मिलता है। अब अगर हम इस दूरी का आधा चलते हैं तो हमें एक बटा दो गुणा दस बराबर पाँच मिलेगा। इसी तरह अगर हम बाईं तरफ़ जाते हैं तो हमें ऋणात्मक पाँच मिलेगा, जिसे यहाँ ठीक बीच में ऋणात्मक पाँच लिख देते हैं, जबकि यहाँ कुछ नया नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि यह बहुत ही उपयोगी होगा जब हम लघुगणक के बारे में सोचेंगे। लेकिन यहाँ ये केवल संख्या रेखा है जिसे हम पहले से ही जानते हैं, और अगर हम यहाँ पर एक दिखाना चाहते हैं तो हमें इसका दशांश मतलब वन टेंथ दूरी चलना पड़ेगा, क्योंकि एक दस का दशांश या वन टेंथ है। तो ये एक, दो, तीन, चार होगा। हम यहाँ पर कोई भी संख्या रख सकते हैं। इस स्थिति में हम यहाँ पर दस जोड़ते थे या दस घटाते थे, लेकिन जब हम यहाँ ये दूरी चलते हैं तो हम कह सकते हैं कि यहाँ दूसरा तरीका भी बिल्कुल वैध है। अब इसलिए इसके बारे में सोचते हैं। हम कह सकते हैं कि हमारे पास एक और संख्या रेखा है, जो मुझे लगता है कि लघुगणकीय संख्या रेखा मतलब लॉगरिथमिक नंबर लाइन है। चलिए इस लघुगणकीय संख्या रेखा को एक से शुरू करते हैं और इसके बारे में इस वीडियो के बाद सोचेंगे कि हमने इसे शून्य से शुरू क्यों नहीं किया। अगर हम एक से शुरू करते हैं और आगे की ओर चलते हैं तो हम यहाँ पर उसी समान दूरी को परिभाषित करते हैं, लेकिन इसे समान दूरी कहने के बजाय हम कह सकते हैं कि जब हम यहाँ दाएँ तरफ़ जाते हैं तो इसमें दस जोड़ते हैं, या यूँ कहें कि इस नई संख्या रेखा पर यह समान दूरी दस का गुणज है।
तो अगर हम ये दूरी चलते हैं तो इसका मतलब है कि हम एक से शुरू करते हैं और इसमें 10 से गुणा करने पर हमें 10 मिलता है। और जब हम ये दूरी चलते हैं तो कह सकते हैं कि इसमें 10 से दोबारा गुणा कर रहे हैं, जिससे हमें 100 मिलेगा। मुझे लगता है कि आप यहाँ इस अंतर को पहले ही देख चुके हैं। चलिए देखते हैं कि अगर हम यही दूरी बाईं तरफ़ चलते हैं तो क्या होगा, या यूँ कहें कि जब हम 100 से शुरू करते हैं और यही दूरी बाईं तरफ़ चलते हैं तो क्या होता है। तो जब हम यहाँ 100 को 10 से विभाजित करते हैं तो हमें 10 मिलता है और 10 को 10 से विभाजित करने पर एक मिलता है। और अगर बाईं तरफ़ इतनी दूरी और चलते हैं तो हम इसे 10 से एक बार फिर विभाजित कर रहे हैं, जिससे हमें एक बटा दस मिलता है। इसी प्रकार अगर हम बाईं तरफ़ और दूरी जाते हैं तो हमें एक बटा सौ मिलेगा। और इससे पता चलता है कि जब हम दाईं तरफ़ ये दूरी चलते हैं तो हम शुरुआती बिंदु को 10 से गुणा करते हैं। और जब हम यही दूरी दो बार चलते हैं तो यहाँ ये पूरी दूरी जिसे हमने दो बार चला था, वो 10 गुणा 10 हो जाती है, जो 10 की घात दो के समान है। तो वास्तव में दाएँ तरफ़ बढ़ने के लिए हमें 10 की घात को बढ़ाते रहना होगा। इसी तरह अगर हम ये दोगुनी दूरी बाईं तरफ़ जाते हैं, चलिए हम इसे एक नए रंग से लिखते हैं। अगर हम ये दोगुनी दूरी बाईं तरफ़ जाते हैं तो ये 10 से दो बार विभाजित करने के समान होगी, या यूँ कहें कि एक बटा दस की घात दो से गुणा करने के समान है, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि ये 10 की घात दो से विभाजित करने के समान है। हम जानते हैं कि यह बहुत ही सहज है, क्योंकि हम पहले ही देख चुके हैं कि ये इतना महत्वपूर्ण क्यों है। हमने पहले से ही इस संख्या रेखा पर, इस संख्या रेखा की तुलना में इसे यहाँ संख्या रेखा पर बहुत ही बड़े स्केल पर आलेखित किया है, और इसके बाद हम इस संख्या रेखा को देखते हैं जहाँ हम 100 तक जा सकते हैं। तो अगर हम बाईं तरफ़ दशांश और शतांश तक जाते हैं तो कुछ रोचक चीजें देखने को मिलती हैं। यहाँ हमें छोटा स्केल नहीं मिलता है और हमें बड़ी संख्याएँ लाने की भी जरूरत नहीं है। और यहाँ अगर हम कुछ अधिक दूरी जाते हैं तो हम यहाँ हजार, दस हजार और इसी तरह आगे जा सकते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि इस रेखा पर वास्तव में बहुत बड़ी संख्याओं को दर्शा सकते हैं। लेकिन चलिए इसे अच्छे से समझते हैं। जब हम इस रैखिक संख्या रेखा पर निश्चित दूरी मतलब फिक्स्ड डिस्टेंस चलते हैं तो हम यहाँ इस मात्रा को जोड़ते या घटाते हैं। इस प्रकार कह सकते हैं कि जब हम ये निश्चित दूरी चलते हैं तो दाहिने तरफ चलने पर जोड़ते हैं और जब बाईं तरफ चलते हैं तो घटाते हैं। और जब हम यही समान चीज लघुगणकीय संख्या रेखा पर करते हैं, और ये किसी भी तरह की लघुगणकीय संख्या रेखा के लिए सही है, और हम इसे एक निश्चित गुणनखंड से स्केल करते हैं, और इसके निश्चित गुणनखंड के बारे में सोचने का केवल एक ही तरीका है कि हम इसके घातांकों को समझें। तो अगर आप कहना चाहते हैं कि संख्या रेखा पर दो कहाँ होगा, तो आपको खुद से सोचना चाहिए। माफ कीजिए, हमें यह देखना है कि संख्या रेखा पर 100 कहाँ पर होगा, और वास्तव में यहाँ से शुरू करना अच्छा रहेगा। यदि यहाँ ये पहले से ही आलेखित नहीं किया गया है तो ये 100 इस संख्या रेखा पर कहाँ स्थित होगा। चलिए देखते हैं कि 100 प्राप्त करने के लिए हमें 10 को 10 से कितनी बार गुणा करना होगा।
और यहाँ हमें ये दूरी कितनी बार और चलने की ज़रूरत है, या यूँ कहें कि हमें यह पता करना है कि 10 की घात क्या होनी चाहिए जिससे हमें 100 के बराबर प्राप्त हो। और इसके बाद ये हमें प्रश्नवाचक चिन्ह बराबर दो मिलता है। और अब हम यहाँ 100 को आलेखित करने के लिए उतनी ही दूरी चल सकते हैं। हम इसे अलग तरीके से लघुगणक के रूप में भी लिख सकते हैं। 10 आधार पर 100 का लघुगणक प्रश्नवाचक चिन्ह के बराबर है और यह प्रश्नवाचक चिन्ह दो के बराबर है। तो अब हमें यहाँ 100 को दाहिनी तरफ़ इन दोनों के बराबर दूरी पर आलेखित करने की ज़रूरत है और पता करते हैं कि दो को कहाँ पर आलेखित करेंगे तो इसके लिए भी हम समान काम ही करेंगे। चलिए देखते हैं कि यहाँ पर 10 की कितनी घात दो के बराबर होगी, या यूँ कहें कि 10 आधार पर दो का लघुगणक क्या होगा। तो अब हम कैलकुलेटर का प्रयोग करते हैं और ज़्यादातर कैलकुलेटर में लॉग को बिना आधार ही लिखते हैं क्योंकि कैलकुलेटर आधार को 10 मान लेता है। इसलिए दो का लघुगणक मतलब लॉग ऑफ़ टू लगभग शून्य दशमलव तीन शून्य एक है, या हम इसे शून्य दशमलव तीन शून्य एक के बराबर कह सकते हैं। तो इससे पता चलता है कि दो प्राप्त करने के लिए हमें इस दूरी का ये भाग चलने की ज़रूरत है, और अगर हम ये पूरी दूरी चलते हैं तो ये 10 गुणा दस की घात एक की तरह है, लेकिन यहाँ हमें 10 की घात शून्य दशमलव तीन शून्य एक मिला है। तो हमें केवल इस दूरी का शून्य दशमलव तीन शून्य एक ही जाना है, जो मोटे तौर पर इस दूरी का लगभग एक बटा तीन है। इसलिए हम कह सकते हैं कि ये शून्य दशमलव तीन तीन नहीं है, बल्कि शून्य दशमलव तीन है। तो हम इस दो को यहाँ पर, चलिए इसे थोड़ा अधिक दाएँ तरफ़ रखते हैं, इसलिए दो ठीक यहाँ पर होगा। यहाँ सबसे रोचक बात यह है कि ये दूरी लघुगणकीय संख्या रेखा पर है और इसमें दो से गुणा करने पर हमें यहाँ चार मिलता है। इसी प्रकार दोबारा इसी समान दूरी से गुणा करते हैं तो यहाँ हमें आठ मिलेगा। अब अगर हमें पता करना है कि पाँच इस संख्या रेखा पर कहाँ आलेखित होगा तो इसे हल करने के बहुत सारे तरीके हैं। हम यहाँ दस आधार पर पाँच का लघुगणक पता कर सकते हैं और यह भी पता कर सकते हैं कि संख्या रेखा पर यह कहाँ आलेखित होता है। अगर हम यहाँ दस से शुरू करते हैं और ये दूरी बाईं तरफ़ जाती है तो ये दो से विभाजित होगी। इसलिए यदि हम ये दूरी बाईं तरफ़ जाते हैं तो ये दो से विभाजित होगा। यहाँ ये देखने में थोड़ा अस्त व्यस्त लग रहा है। तो जब हम 10 से शुरू करते हैं और उस समान दूरी के बराबर जाते हैं जिसे हम दो से विभाजित कर रहे हैं तो ठीक यहाँ पर ये पाँच होगा। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। पता करते हैं कि तीन को कहाँ पर आलेखित करेंगे। हम इसे हल करने के लिए ठीक वही कर सकते हैं जैसा हमने दो के लिए किया था। प्रश्न ये है कि तीन प्राप्त करने के लिए हमें दस की घात कितनी लेनी होगी और इसे प्राप्त करने के लिए हम एक बार फिर कैलकुलेटर का प्रयोग करेंगे। तो 10 आधार पर तीन का लघुगणक शून्य दशमलव चार सात सात के बराबर है। तो ये इस दूरी का लगभग आधा है और इस दूरी का आधा ठीक यहाँ कुछ इस तरह दिखाई देगा। तो तीन ठीक यहाँ पर होगा। हम यहाँ लघुगणक का प्रयोग कर सकते हैं। हम देखते हैं कि यहाँ छह, सात और आठ, नहीं माफ कीजिए, हमारे पास आठ है लेकिन हमारे पास नौ नहीं है और नौ प्राप्त करने के लिए हम यहाँ तीन से गुणा करते हैं तो ये तीन है।
और अगर हम ये समान दूरी जाते हैं या यूँ कहें कि तीन से गुणा करते हैं तो नौ ठीक यहाँ पर होगा। इसी प्रकार अगर हम छह प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें दो से गुणा करना है और हम पहले से ही दो से गुणा किए जाने वाले इस दूरी को जानते हैं। ये ठीक यहाँ है, इसलिए हम इसे दो से गुणा करते हैं। इसी प्रकार समान दूरी चलने पर हमें छह मिलता है। अब अगर हम पता करना चाहते हैं कि सात कहाँ होगा तो हमें एक बार फिर लघुगणक या लॉग लेना होगा। चलिए इसे यहाँ करते हैं। तो सात का लघुगणक मतलब लॉग ऑफ़ सेवन लगभग शून्य दशमलव आठ पांच होगा। तो ये सात ठीक यहाँ पर होगा। हमने यहाँ इसे बहुत ही अच्छे ढंग से किया है, इसलिए हम इस लघुगणकीय स्केल पर और अधिक संख्याओं को रख सकते हैं। और जैसा कि हम लघुगणकीय स्केल की बहुत सारी चीजों के बारे में जानते हैं, जिससे वास्तव में हम मानवीय अनुभव को आसानी से समझ सकते हैं। और दूसरी अच्छी चीज यह है कि जब हम लघुगणकीय स्केल पर एक निश्चित दूरी जाते हैं तो हम एक निश्चित अचर या कांस्टेंट से गुणा करते हैं। और यहाँ आपने सबसे अजीब चीज की तरफ ध्यान दिया होगा कि यहाँ संख्याएं पंक्ति में नहीं है, जैसा हमेशा दिखाई देती हैं। जैसे कि यहाँ एक से दो के बीच ज्यादा खुला हुआ है, उसके बाद तीन से चार के बीच कम खुला हुआ है, फिर चार से पांच के बीच इससे भी कम खुला हुआ है, इसी तरह पांच से छह के बीच भी खुला हुआ है, उसके बाद सात, आठ, नौ, जबकि सात ठीक यहाँ पर होगा और नौ यहाँ बहुत ही दबा हुआ है, उसके बाद हमें दस मिलता है। और इसके बाद अगर हम यहाँ से बीस तक जाते हैं तो बहुत ज्यादा खुला हुआ है, जिसके लिए हम दो से गुणा करते हैं, इसलिए ये दूरी एक बार फिर हमें बीस मिलती है। और अगर आप ठीक यहाँ ये दूरी जाते हैं तो हमें तीस मिलता है, क्योंकि हम यहाँ तीन से गुणा कर रहे हैं, तो ठीक यहाँ ये इसके तीन गुणा दूरी है। तो अगर आप इसे दोबारा करते हैं तो हमें ये दूरी तीस मिलती है, क्योंकि हमने यहाँ तीन से गुणा किया है, इसलिए हम इस समान चीज को ठीक यहाँ आलेखित कर सकते हैं। लेकिन यहाँ आपको थोड़ा सहज लगेगा कि लघुगणकीय संख्या रेखा यहाँ इस तरीके से क्यों है, और यहाँ आपको थोड़ा अच्छा लगेगा कि ये आपके लिए उपयोगी क्यों है।